बिना खाद के किसी भी मौसम में आपकी तुलसी अब हरी भरी हो जाएगी। बस छः महीने में एक बार आपको ये काम कर देना है। इसके बाद आपकी सूखी तुलसी हरी भरी हो जाएगी, पत्तियों का साइज बड़ा हो जाएगा और सर्दियों में भी आपकी तुलसी सूखेगी नहीं, साथ ही साथ पत्तियां भी रंग नहीं बदलेंगी। आध्यात्मिक पौधों की बात की जाए तो पवित्र पौधों में तुलसी जी का प्रथम स्थान है और ऐसी धारणा, ऐसी मान्यता है कि अगर आपने तुलसी जी लगाई हुई है तो कोई भी कोशिश कीजिए, कोई भी काम कीजिए, आपकी तुलसी सूखनी नहीं चाहिए, क्योंकि जिस घर में हरी भरी तुलसी रहती है उस घर में सुख संपन्नता, खुशियाँ हमेशा बनी रहती हैं। नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों, आप बने हो Home Garden पर, मैं हूं रविंद्र। एक बार सभी प्रेम से कहिए जय तुलसी माता, क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ऐसा आइडिया, एक ऐसी टिप शेयर करने वाला हूं कि आपको खाद नहीं देनी है और तुलसी जी हमेशा हरी भरी बनी रहेगी। आप में से बहुत सारे लोगों की ये क्वेरी है कि उनकी तुलसी चलती नहीं है, छः महीने में सूख जाती हैं या अधिकतम एक साल बाद वो सूख ही जाती हैं। तो आपको करना क्या है, कैसे करना है, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन अगर आप पहली बार हमें देख रहे हैं तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए, Subscribe कर लीजिए और इस वीडियो को जमकर Like और Share कर दीजिए। आप हमें Instagram पर Home Garden वाईटी नाम से फॉलो कर लीजिए, वहाँ हम नए नए अपडेट्स आपके लिए लाते रहेंगे। तुलसी जी का पौधा न केवल आध्यात्मिक रूप से उपयोगी है बल्कि दवा औषधि रूप से ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कफ, खांसी, जुकाम, खुजली जैसी जो तमाम बीमारियां हैं उनमें तुलसी जी एक रामबाण दवा के रूप में काम आती है। और यही वजह है कि हम आपसे करबद्ध निवेदन करते हैं कि आप अपने बगीचे में चाहे कोई पौधा उगाएं या ना लगाएं, तुलसी जी के चार पांच पौधे अपने घर के बगीचे में ज़रूर लगा के रखिएगा। मच्छरों से परेशान है, मकड़ी से परेशान है, तुलसी जी लगा के देखिए, आपके बगीचे में इनका प्रकोप कम हो जाएगा। अब होता यह है कि आपने तुलसी जी तो लगा ली है, लेकिन बड़े कमेंट आते हैं कि तीन महीने में सूख जाती है, छः महीने में सूख जाती है, या ग्रोथ नहीं कर रही है, पत्तियों का साइज छोटा हो गया है। अब होता यह है कि बहुत सारे लोग आध्यात्मिक रूप से इसे पवित्र मानते हैं तो खाद देते नहीं है, ये भी एक कारण होता है। तो आज हम आपको जो टिप्स बताने वाले हैं उसमें आपको खाद नहीं देनी है, दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं। छः महीने में आप एक बार कीजिए, फिर देखिए आपकी तुलसी बिना खाद के भी बढ़िया हो जाएगी। लेकिन इससे पहले कुछ बुनियादी चीज़ें हैं। पहली बुनियादी चीज़ है गमला। मिट्टी के गमले में आप तुलसी जी लगाने की कोशिश कीजिए और बारह इंच के बड़े साइज़ का गमला ही प्रयोग करें। दूसरी प्रमुख चीज़ है रख रखाव। देखिए तुलसी पवित्र पौधा है, इसे अशुद्ध अवस्था में बिल्कुल मत तोड़िएगा। इसके अलावा तुलसी जी के सूखने का जो प्रमुख कारण है वो होती है इसका मंजरी बीज। ये जो बीज देख रहे हैं इसे मंजरी बोलते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी तुलसी बढ़िया ग्रोथ करे, सूखे नहीं, पत्तियां छोटी ना रह जाएं, तो आपको समय-समय पर जैसे ही ये पकना शुरू करें, इनकी मंजरी को आप कट कर दीजिए, तोड़ दीजिए। और आध्यात्मिक रूप से मैं आपको बता दूं कि पकी हुई मंजरी तोड़ना आध्यात्मिक रूप से अच्छा माना जाता है। तो आप इन मंजरी को समय-समय पर तोड़ते रहिए, क्योंकि आपके tulsi ke podhe का ये पोषक तत्व है वो ग्रहण करती रहती हैं। इस पे जितनी भी ब्रांच आपको सूखी दिख रही हैं, जिन पे पत्तियां नहीं हैं, उनको सूखने से पहले ही आपको कट कर देना है, जिससे आपका पौधा आगे सूखे नहीं। एक और चीज़ जो कि आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए, हम इस बात को भूल जाते हैं कि गमले में बहुत सारी खरपतवार निकल आती है, इसको भी आपको नहीं रहने देना है। छोटे-छोटे पौधे ही निकाल देने हैं, क्योंकि अगर पौधा बड़ा हो गया तो उस, जैसा कि तुलसी का गमला बहुत सीमित होता है, उसमें जगह कम होती है, पोषक तत्व कम होते हैं। अगर तुलसी के छोटे पौधे भी निकल रहे हैं ना, तो उन पौधों को भी आपको निकाल देना है। इन चीज़ों को आप पहले ध्यान रखिएगा तो आपकी तुलसी हमेशा बढ़िया बनी रहेगी। और अब जो शुरू में मैंने आपको बताया था कि बिना खाद के भी किस तरीके से आप अपनी तुलसी को हरा भरा बना के रख सकते हैं, ग्रोथ पे रख सकते हैं, तो इसके लिए जो प्रक्रिया आपको करनी है वो छः महीने में एक बार, या ज़्यादा जल्दी है, ज़्यादा बढ़िया करना है तो तीन महीने में एक बार आपको ये करना है। इस प्रक्रिया में सबसे पहले मिट्टी में थोड़ा पानी दे लीजिए, जिससे आपकी मिट्टी नमी युक्त हो जाए। और इसके बाद जिस गमले में आपकी तुलसी लगी है उसमें से 20 से 30 प्रतिशत, कम से कम 20 प्रतिशत और अधिकतम 30 प्रतिशत मिट्टी गुड़ाई करके हल्के हल्के हाथों से आपको निकालनी है। यहाँ पर ये मैं मिट्टी निकाल रहा हूँ, तो ध्यान रखिए कि तुलसी की जो मुख्य जड़ें हैं, मोटी शाखाएं हैं, वो ना कटें। बस छोटी मोटी शाखाएं अगर कट जाएं तो कोई समस्या नहीं है। इस तरीके से गमला आपको खाली कर लेना है। इसके बाद खेत में जाइए, सड़क पे नहीं जाना है। और काली दोमट जो चिकनी मिट्टी है, इस तरीके की मिट्टी, काली वाली, पीली वाली या रेतीली मिट्टी नहीं लेनी है। इस तरीके की मिट्टी आप देख रहे हैं ना, ठोस जो मिट्टी होती है खेतों में, जो अच्छे उर्वरक खेत होते हैं, वहाँ से आपको आ, मिट्टी लेनी है और उसे आप अपने लेके आइए। उस मिट्टी में खरपतवार, घास या जड़ वगैरह जो हैं वो आप निकाल दीजिए। तो ये जो फ्रेश मिट्टी है इसमें पोषक तत्व हैं, बहुत बढ़िया पोषक तत्व हैं। और tulsi ke podhe में से जहां आपने मिट्टी निकाली थी उस मिट्टी की जगह ये नई फ्रेश मिट्टी आपको भर देनी है। अब खाद की ज़रूरत नहीं है, नई मिट्टी आ गई। पूरे तीन महीने तक या छः महीने तक आपके पौधे को आवश्यक पोषक तत्व मिलते रहेंगे।
आपको खाद देने की आवश्यकता ही नहीं है। मिट्टी भर देनी है, अच्छे तरीके से पानी देना है, गमले को धूप में रखिए, छाया में रखिए, बहुत बढ़िया तरीके से तुलसी आपकी जो है ग्रोथ करती रहेगी। अगली बार जब आप मिट्टी बदलें तो ऊपर की मिट्टी की जगह नीचे वाली मिट्टी थोड़ी सी निकालनी है, आप पाइप का प्रयोग करके। और फिर देखिए, यहाँ पर हम दूसरा गमला आपको दिखा रहे हैं जिसमें हमने यही प्रक्रिया कुछ दिन पहले की थी और जून की इस गर्मी में भी हमारी तुलसी कितनी हरी भरी और बड़ी बड़ी पत्तियों वाली है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके इसे शेयर कर दीजिए और कमेंट करके हमें एक बार बता दीजिए।